BM Meets में हमारे एक जन आए थे जो चार्टिस्ट थे और उनका एक ही स्टॉक हम लेंगे टू मिनट एनालिसिस में, और वो इसलिए ले रहे हैं हम बिकॉज कई बार क्या होता है चार्ट कुछ और बोलता है, फंडामेंटल कुछ और बोलता है। तो उन्होंने डेढ़ करोड़ रुपया सिर्फ चार्टिंग के तौर पर चार पांच stocks में लगाया था, और ये मैं सोचा कि अगर फंडामेंटल टू मिनट एनालिसिस हम करें इन stocks का तो कैसा रहेगा, ज़रा देखें। तो उनका एक स्टॉक हम लेते हैं GUJARAT INDUSTRIAL POWER। तो अगर मैं चार्ट देखूं उनका, बिकॉज मुझे भी थोड़ी क्यूरियोसिटी थी, तो मैंने बोला आपने डेढ़ करोड़ रुपए चार्ट के तौर पे लगाया है तो ज़रा देखा जाए कि कैसे stocks हैं ये। तो GUJARAT INDUSTRIAL POWER अगर मैं देखूं तो टेन ईयर हाई बनाया हुआ है सारे मूविंग एवरेजेस के ऊपर, और आप जो क्लासिक पैटर्न है चार्ट का वैसा पैटर्न में है, ऊपर में टिका हुआ है स्टॉक, ऐसा नहीं कि ऊपर आने के बाद स्टॉक गिर गया है। और वो एक महीने दो महीने अगर आप देखेंगे स्टॉक को, GUJARAT INDUSTRIAL POWER की बात हो रही है, तो स्टॉक भी कोई ऐसा नहीं है कि कोई, आ, ऊपर आकर टिक नहीं पा रहा है, लुढ़क गया हो, नीचे आ गया हो। तो क्यूरियोसिटी हिसाब से अगर आप चार्टिंग के हिसाब से स्टॉक को देखेंगे तो मेरे को लगता है स्टॉक ठीक लग रहा है। लेकिन अब मैं इसका अगर टू मिनट फंडामेंटल एनालिसिस करूं तो फंडामेंटल एनालिसिस टू मिनट करने के लिए अगर मैं इसका, आ, कुंडली अगर खोलें हम तो मार्केट कैप ढाई हज़ार करोड़ है, two thousand five hundred crore. Current price जो इसका लगभग लगभग वन सिक्सटी का है, ऊपर में दस परसेंट है from the top. Dividend yield है two point two seven percent का। आर ओ सी इसका टाइटा फिस छः परसेंट आठ परसेंट का return on equity, return on capital employed. Last पाँच साल का सेल्स ग्रोथ कुछ है ही नहीं इसमें आप देखेंगे, और तीन साल का सेल्स ग्रोथ भी कुछ नहीं है। ईवी बाय एबिटा तो छोड़ दें, इसका कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे बुक वैल्यू से नीचे मिल रहा है स्टॉक, और इसलिए नहीं नीचे मिल रहा है बुक वैल्यू से क्योंकि रिटर्न ऑन इक्विटी छः परसेंट है। तो अगर छः परसेंट रिटर्न ऑन इक्विटी मिलती है कंपनी को तो बुक वैल्यू से नीचे मिलेगा आपको। अगर ये twenty five percent return on equity मिलती तो बुक वैल्यू के थ्री टाइम्स फोर टाइम्स मिलता स्टॉक। जितना हाई रिटर्न ऑन इक्विटी उतना हाई प्राइस टू बुक। दूसरी बात, इसमें डेट पूरा भरा पड़ा है कंपनी में। मतलब अगर आप एक कंपनी का रिजल्ट फंडामेंटल हिसाब से देखेंगे तो पी रेशियो कम है, थर्टीन का पी रेशियो है, तो आप बोलेंगे सस्ता है स्टॉक, लेकिन सस्ता नहीं है क्योंकि थर्टीन के पी रेशियो के बाद भी स्टॉक में कोई ग्रोथ नहीं है, कोई एक्टिविटी नहीं है, ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन एप्लीकेबल नहीं है, और ये पावर आवर का काम करती है। लेकिन मेरे को लगता है ये स्टॉक जो है ये रिटेल ड्रिवन स्टॉक हो गया है, क्योंकि अदरवाइज ये स्टॉक को ऊपर जाने का लॉजिकली, लॉजिकली कुछ नज़र नहीं आता है कि ऐसा क्या हो जाएगा इसमें कि ये स्टॉक ऊपर चला जाए। बट ये स्टॉक नॉर्मली ऐसे stocks जो हैं जो ऑल टाइम हाई के लगभग होते हैं, टेन ईयर हाई पे भी होते हैं, उसके बाद भी एक बहुत बड़ा आप इसमें व्यू मोमेंटम स्ट्रोक इस पर कोई आ, बहुत ह्यूज कोई इसमें कोई व्यू नहीं बन सकता है क्योंकि इसमें ग्रोथ नहीं है। और अगर आपकी कंपनी में ग्रोथ नहीं है, आपकी रिटर्न ऑन इक्विटी नीचे है, पाँच परसेंट छः परसेंट की रिटर्न ऑन इक्विटी है, तो ऑब्वियसली आप प्राइस टू बुक से भी नीचे ट्रेड करेंगे। और आप प्राइस टू बुक से नीचे ट्रेड करेंगे तो जो स्टॉक आपका है उसमें आपको आगे जाते हुए भी कोई आपको अप्रिशिएबल गेन्स नहीं मिलेगा। और बुक वैल्यू इसलिए भी इसका कम है क्योंकि डिविडेंड बहुत देती है, two, two and half percent dividend yield पे स्टॉक है।
सो दो ढाई परसेंट डिविडेंड यील्ड का स्टॉक जो है, ऐसे भी आपको पता है कि हम लोग को डिविडेंड यील्ड के ज़्यादा सारा स्टॉक अच्छे नहीं लगते हैं जो ज़्यादा डिविडेंड दे। तो इंडस्ट्रियल पावर है और पावर का आपको पता ही है कि पावर में पैसा बनाना कितना मुश्किल है। हाँ, एक पावर में पैसा बनता है, वो अगर आप दिल्ली के पावर में बैठे हैं कि M L A M P वाले पावर, वो पावर में पैसा बनता है। बिजनेस के पावरफुल अगर आप लीडर हैं तो पैसा बनेगा, लेकिन रियल पावर जनरेशन की अगर आप कंपनी चला रहे हैं तो उसमें कोई पैसा नहीं है, वो टाइम टाइप फिस का काम है। बिकॉज आप रेट बढ़ा नहीं सकते, आपके इनपुट कॉस्ट आपका जान खाता रहता है हर वक्त। बिकॉज अगर आप आ, कोल का इनपुट कॉस्ट हो या कोई भी इनपुट कॉस्ट हो, वो आपको परेशान करता है। तो ले दे के स्टॉक मैं आपको ये दिखाने की चेष्टा कर रहा था, कई बार फंडामेंटली कोई स्टॉक कुछ और कहानी बताता है और टेक्निकली कुछ और कहानी बताता है।